नमस्कार मित्रांनो, खूप खूप स्वागत आहे तुमचं आपल्या या व्हिडिओमध्ये. मित्रांनो, आजच्या व्हिडिओमध्ये मी तुम्हाला HIN 213 म्हणजेच हिंदी 213 YCMOU SYBA या पुस्तकामधील तुम्हाला मी IMP question सांगणार आहे, ज्याचा ATKTचा पेपर आहे उद्या. ठीक आहे, तर त्याचे मी तुम्हाला IMP prashna सांगणार आहे. तुम्ही हा व्हिडिओ शेवटपर्यंत बघत राहा मित्रांनो. तुम्हाला जर का हे जुन्या प्रश्नपत्रिका पाहिजे असेल किंवा तुम्हाला जर का होम असाइनमेंटची उत्तरे वगैरे पाहिजे असेल तर तुम्ही आपलं ॲप्लिकेशन डाउनलोड करू शकता. त्यामध्ये मी तुम्हाला important notes, important question, home असाइनमेंटची उत्तरे, पुस्तके सगळे, ठीक आहे, बऱ्याचपैकी याच्यामध्ये टाकलेलं आहे. तुम्हाला जर पाहिजे असेल तर तुम्ही आपले ॲप्लिकेशन Pariksit Abhyas A2 Talk play स्टोअरवरून डाउनलोड करू शकता. ठीक आहे, तर चला मित्रांनो, व्हिडिओला सुरुवात करूया. आपल्याला आज हिंदीचे यामध्ये माझ्याकडे तीन प्रश्नपत्रिका आहेत, त्यामधून मी तुम्हाला IMP question सांगणार आहे. तर आपल्याकडे बघा, सर्वात पहिला IMP question कुठला आहे? अ, डायरी की परिभाषा, मानव जीवन का प्रकृति के साथ अभिमन, ठीक है, ये आप मन से लिख सकते हैं. साहित्य के प्रकार, रेखाचित्र के तत्व, रेखाचित्र, साहित्य, डायरी की परिभाषा, आत्मकथन, ये सब का आंसर एक आप लिख सकते हैं. ठीक है, उसका से, अ, उसके बाद है उस्ताद फैयाज खां का परिचय संक्षिप्त में लिखिए. ठीक है, जो कि एक कवि है. क्रोध सारे म-, अ, मनोविकारों में अधिक फुर्तील है, स्पष्ट कीजिए. अ, उसके बाद स्वर्ग से धरती को क्या प्राप्त हुआ और आस्था कर्म में, अ, लेखक किस चुनता है, ठीक है, ये देखिए आपको लिखना है. विश्वास निबंध में आपको लेखक, अ, पंडित प्रताप नारायण, अ, मिश्रा जी ने विश्वास का महत्व किस प्रकार व्यक्त किया है, ये भी आपको इसमें लिखना है. ठीक है, अ, रेखाचित्र, उसके बाद यात्रा वर्णन, निबंध, निबंध का स्वरूप, ठीक है, उसके बाद आत्मकथन, जीवनकार, डायरी, आत्मकथा, ये सब आपको पढ़ लेना है. आपने एक क्वेश्चन का भी पढ़ लिया, एक, एक किताब का ही पढ़ लिया, तो भी आप उसका आंसर सेम जो है आप अगला क्वेश्चन में भी लिख सकते हैं. बस आपको तो उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस करके आपको लिखना होता है. ठीक है, उसके बाद हम अगले क्वेश्चन में आएंगे. आ, ओके, कथेतर साहित्य के प्रकार में प्रकार को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए. रेखाचित्र का स्वरूप जो कि हमने अभी अभी देखा वो भी आपको इसमें लिखना है, पढ़ लेना है पहले. निबंध की विशेषताएं, संस्मरण का स्वरूप, रिपोर्तोस की परिभाषा, उसके बाद आत्मकथन, रेखाचित्र, निबंध, संस्मरण, अ, रिपोर्तस के विविध प्रकार, ये भी आपको पढ़ लेना है रिपोर्तस. ठीक है, ये दो तीन बार प्रश्न आ चुका है. जीवनी के विविध प्रकारों को संक्षेप में लिखिए, पत्र साहित्य के तत्वों को संक्षेप में लिखिए, डायरी की परिभाषा को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए, स-, संस्मरण के तत्वों को संक्षेप में परिचय स्पष्ट कीजिए, यात्रा वर्णन के तत्वों को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए. ठीक है, उसके बाद पत्र साहित्य, डायरी, हिंदी संस्मरण, यात्रा वर्णन, जीवन साहित्य का संक्षिप्त में परिचय स्पष्ट कीजिए. ये सब क्वेश्चन आप जो है हिंदी में अपने मन से लिख सकते हो. ठीक है, उसके बाद देखते हैं अभी आखिरी वाला हमारा क्वेश्चन पेपर. कथेतर साहित्य, आत्मकथन, अमृतलाल नागरिक के पाठ्यांश के प्रसंग लिखिए. ये आप मन से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आपको, आपको जितना आएगा उतना आप लिख सकते हैं. जीवनी के प्रकार आपको लिखने हैं, जिसे हम बायोग्राफी बोलते हैं. डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर पाठ्यांश का परिचय आप लिखिए, ये भी आप मन से लिख सकते हैं बाबा साहेब के बारे में. पत्र साहित्य के प्रकार, केदारनाथ अग्रवाल के पत्र, डायरी के प्रकार, नेताजी भारत की स्वतंत्रता, रेखाचित्र का प्रमुख उद्देश्य, पत्र साहित्य, डायरी, ये सब इसका आंसर आप एक ही लिख सकते हो.
संस्मरण के प्रकार, यात्रा वर्णन, हिंद निबंध का तृतीय युग लिखिए, डॉक्टर नरेंद्र निबंध लिखिए। उसके बाद मेरी जन्मभूमि के बारे में आचार्य हजारे प्रसाद द्वितीय जी ने क्या कहा था, ये आपको लिखना है। उसके बाद गेहूं पर गुलाब की चीर विजय रहे, यही नहीं मानव की नई आकांक्षा है, ठीक है। पंडित विद्या निवास मिश्र की निबंध समीक्षा आपको लिखनी है। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों, आप आराम से लिख सकते हैं, अपने मन से लिख सकते हो, आप आराम से पास हो जाओगे, ठीक है। सो पसंद, ठीक है। सो गाइज मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जिसको आप एप्लीकेशन चाहिए वो आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको होम असाइनमेंट मिलेगा, उसका आंसर आपको पीडीएफ फॉर्म में मिलेगा, आईएमपी नोट्स मिलेगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, आईएमपी क्वेश्चन मिलेंगे, किताबें मिलेंगे, ठीक है। सो गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।